इतरो ने सर्कल परदा एलिफ चलता रहेगा बताये देखो वह टिंग डालो सर्कल इधर देखो सब्सक्राइब क्या होता है सर्कल का मतलब होता है यह देट लोकस हाप क्वाइंट लोकस आफ प्वाइंट which is equidistance which is equidistance from fixed point from fixed point ठीक है तो अब माल लिजिए कि ये आपका fixed point हो गया ये fixed point हो गया और यहां से क्या करना है हमें equal distance पे सारे point collect करने है तो यहां से अगर माल जीए कि 10 cm ले लिए आपने तो ये कोई एक point होगा तो वहीं तो होगा नहीं इसके against इधर भी होगा opposition में इधर भी होगा इधर भी होगा इवें अगर यह सारा point अगर हम dot dot join करें तो यह पोरा क्या हो जाएगा एक circle आ जाएगा तो that is the circle तो circle क्या है point से मिलके बना हुआ है और उन इस अब दर्श्राण है हमने माल लिया ठीक है तो हमने fix point को माल लिया let हमने यह बात let की let जो fix point है एक यह definition से यह हो जाएगा जो fix point है जो fix point है और बेटी सब्सक्राइब सेंटर center and जो fixed distance है fixed distance ये हो गया radius ठीक है तो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे तीन तरह की बात करेंगे एक हमने बात कि अगर सबसे simple वाली बात कि fixed point को हमने सबसे simplest formula लिया 00 पे कहा ले लिया 00 पे ठीक है तो एक केस हम करेंगे case first जो सबसे simplest case होगी कि जो fixed point है वो origin 00 पे ले लिया और जो fixed distance है वो ए ले लिया तो circle आपका यह हो जाएगा ठीक है यह case 1 हो गया और यह distance आपके कितना ले रखा है यह ले रखा है और दूसरा case हम लोग देखेंगे कि हम लोग space में कहीं भी ले लेंगे और plane में कहीं भी लेंगे सो सपोज यह x-axis है यह y-axis है हमने कहा कि जो यह fix point था यह कोई h, k ले लिया हमें h, k ठीक है other than the origin और circle की size वही रखी size का मतलब radius वही रहा radius रहा अब हमें यह दो situation पढ़नी है यह case 2 हम कहते है case 2 ज्यादा general है और case 2 become case 1 जब h 0 हो जाए और k भी क्या हो जाए जीरो हो जाए तो case 2 ही case 1 बन जाएगा लेकिन सबसे पहले हम लोग simplest case की बात करते हैं है ना तो हमने कह दिया कि इसमें हमने क्या लिया है कि fix point मतलब center क्या हो गया 00 तो हमने कह दिया let center जीरो जीरो एंड रेडियस एंड रेडियस क्या हो गया अब देखिए जब भी आपको लोकस लिखना है किसी पॉइंट का तो इस पॉइंट का आप एक्स कॉमा वाई क्वाड़ेट मा लेजिए ठीक है अब हमें पता क्या है कि ओ से लेके पी तक की distance fix रहनी है ओ पी क्या है यह तो ए रहना है यह किसी पी के लिए true होगा चाहिए यह कह दे चाहिए इसको कह दे चाहिए इसको कह दे किसी पी को कह दे यह distance क्या रहनी है यह रहनी है इसका मतलब कि ओपी distance between O and P तो distance formula क्या हो जाएगा x-0 का whole square plus y-0 का whole square equals to क्या हो गया ए हो गया इसका मतलब क्या आ गया that become x square plus y square equals to a हो गया squaring both side कर दें तो क्या आ जाएगा x square plus y square equals to a square इसका मतलब कि यह xy में एक relation आ गया जो मिट क्या आ गया यह xy में एक algebraic relation आ गया है तो यह algebraic relation है जिसकी दो बाते इंपोर्टेंट दो तीन बात इंपोर्टेंट है पहला important बात क्या है पहला important बात है इसमें कि x square y square coefficient बराबर है coefficient coefficient of x square equals to coefficient of क्या है y square है सुन्या गया दूसरा important बात क्या है कि xy वाला टरम यहां absent है क्या है coefficient of coefficient of xy का term नहीं है तो यह क्या हो गया आपका coefficient of x square coefficient of y square के बराबर है और साथ में यह क्या है quadratic xy में तो तीसरा बात हो जो पहला ही होना चाहिए था ना तो coefficient या यूं कहें कि it is quadratic in x it is quadratic quadratic in x and y यह वासन में आ गया तो हमेंसा आप सोचोगे कि जब इस form में equation आएगी x square plus y square plus to a square तो पहला उसका geometrical nature क्या हो जाएगा circle हो जाएगा और अगर इस type की है तो center क्या हो गया जीरो जीरो और radius क्या हो गया a square हो गया अब मालों कि हमने कह दिया कि h, k पे है तो इसका प्रूफ करना इसे भी आसान है हमने कहाए चलो फिर से हमने कोई point पी ले लिया जिसका coordinate क्या है x, y है अब फिर से हमारे पास क्या हो जाएगा जो ओ से लेके पी तक की distance हो जाएगी अभी भी कितनी रहनी है यह रहनी है लेकिन ओ से पी तक की distance निकालने का formula हमारे पास तो वह ही रहेगा लेकिन data बदल जाएगा x2-x1 मतलब x-h का क्या हो जाएगा whole square y2-y1 मतलब y-k का whole square equals to क्या हो जाएगा a हो जाएगा अब देखो यह separate squares है तो यह square root से बाहर नहीं आएगे जब whole square होता तब यह square root से बाहर आता अलग-अलग squares है तो यह बाहर नहीं आएगा हम लोग क्या कर दे अब squaring both side squaring both side करते ही root हट जाएगा तो x-h का whole square plus y-k का whole square equals to क्या हो जाएगा a square हो जाएगा तो that is the equation of circle which center क्या है h,k और radius क्या हो गया a हो गया इसका भी size y है मतलब radius वही है जो इसका है तो जो भी circle की equations हाएगगी इन ही दोनों से match करेंगी या तो standard होगी जिरो जिरो सेंटर होगा या फिर किसी h,k पर shift कर दिया होगा नोट कर दो मुझे करेंगा कि युझे लूग जिरो प्रॉग्ण लूग जाग युझे लूग एक्वदा